नमस्कार, शाम का समय आस्क बसंत और एज यूजुअल क्वेश्चन आंसर का सिलसिला स्टार्ट करने के पहले दो मिनट बाजार के ऊपर। बाजार सारे दिन लगा कुछ गिरेगा कुछ गिरेगा, फिर थोड़ा सा रिकवर किया, लेकिन रिकवरी आई बड़े स्टॉक्स में, निफ्टी स्टॉक्स में। जो स्मॉल मिड कैप थे वो नीचे से तो काफ़ी ऊपर बढ़े, लेकिन वो मोमेंटम वाली बात नहीं है, वो मज़ेदारी वाली बात नहीं है कि जो एक स्ट्रोक में मार्केट गिरता है और फिर टान के जो रिटेलर का पैसा आता है उसको ऊपर टानता है। रिटेलर अभी मुझे लगता है उतना ही पैसा ला रहा है जितना वो बाज़ार संभल जा रहा है, लेकिन थोड़ा-थोड़ा ऊपर नीचे एंगल्स अगर आप देखेंगे तो बाज़ार का मोमेंटम मिसिंग है। एज यूजुअल रोज़ एक ही कहानी होती है, कभी इसराइल होता है, कभी ईरान होता है, कभी इराक होगा, कभी कुछ होगा, बट ब्रॉडली मोमेंटम मिसिंग है। मार्केट एप्रीहेंसिव है, वेट कर रहा है और आप लोग भी वेट कर रहे हैं, मुझे पता है क्वेश्चन आंसर का सिलसिला स्टार्ट करने के लिए। वैसे ये न्यूज़ वाले ऐसे करते हैं, एक वर्ड बोलते हैं उसके बाद दूसरी कोई लाइन जोड़ देते हैं, उसके बाद अपने नेक्स्ट एजेंडा पे चलते हैं, तो वैसे ही चलते हैं। आज पहला क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ये एक जन ने हमें लिखा था, ये पहले भी लिखे थे इन्होंने, इनका क्वेश्चन मैं लिया नहीं था because मैं सोचा मैं थोड़ा सोच के फिर उसके बाद इस पे आंसर करूँगा। ये पढ़ने जाना चाहते हैं बाहर और उसके लिए इन्होंने पूछा कि क्या ये शेयर बेच के चले जाएं। बसंत सर, मैं आपका हर वीडियो देखता हूँ और लास्ट नौ महीने से और कभी ट्रोल भी नहीं करता, फिर भी आप मेरा क्वेश्चन नहीं लेते हो। आपकी बात सुन के मैंने मास्टर्स करने का प्लान बनाया है सर, मुझे एडमिशन मिला है न्यूकासल यूनिवर्सिटी यूके में, स्कॉलरशिप चार हज़ार पाउंड का है मिला है इनको, फीस है twenty seven thousand pounds, course है एमएससी एंटरप्रेन्योरशिप इनोवेशन और सस्टेनेबिलिटी में। तो एंटरप्रेन्योरशिप इनोवेशन सस्टेनेबिलिटी में एमएससी मास्टर्स का प्रोग्राम है। ये बोल रहे हैं कि प्लीज़ बताएं कि मैं जाऊं कि नहीं जाऊं। देखो, जो तीन आपको टॉपिक मिले हैं और मैं आपको आंसर करने के पहले एक दिन इसलिए लिया because मैंने अपनी डॉटर को भेजा था, ये वो वहाँ पे ही है और वो स्पेन में पढ़ रही है, तो मैंने उससे एक व्यू लेने को पूछा था कि वो अगर अपने टीचर से, अपने प्रोफेसर से कुछ कंसल्ट करके बता पाए, कुछ फीडबैक अगर मिले तो। फीडबैक इसका वही है जो मैंने भी शुरू में सोचा था कि देखो क्लाइमेट चेंज, सस्टेनेबिलिटी और ये सब जो होता है, एंटरप्रेन्योरशिप फिर भी ठीक है, लेकिन अगर आप फाइनेंस का डिग्री लेने जा रहे हो तो आप बिल्कुल जाओ वहाँ पे। अगर आप अपना शेयर भी, क्योंकि आपने लिखा है कि मैं अपना शेयर बेच के जाना चाहता हूँ, तो शेयर अगर आपके पास डिपेंड करता है कितना पैसा है आपके पास। अगर आपके पास काफ़ी पैसा है and this is just one of those कि हाँ ठीक है यार थोड़ा बहुत खर्चा हो जाएगा, तीस चालीस पचास लाख फ़र्क नहीं पड़ता है, आपके पास दस करोड़ रुपए है तो आप ठीक जाएं। अगर आपके पास ऐसा है कि आपके पास सिर्फ एक करोड़ रुपया है और उसमें से आपके पचास लाख चले जाएंगे तो आप न जाएं। I don't want to break your heart, but अब मुझे पता है आप बहुत यंग हो, आप तेईस साल के हो जैसे आपने लिखा है यहाँ पे, लेकिन आ, कई बार क्या होता है कि हम ज़्यादा पैसा खर्चा कर देते हैं एक ऐसी चीज़ में जिसके बाद उसका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी जॉब्स की बहुत बुरी हालत है यूरोप में, अक्रॉस the board, जॉब्स की बुरी हालत है, वहाँ रिसेशन चल रहा है, आपको पता है। रिसेशन मतलब ज़िंदगी भर उनका रिसेशन ही रहा है, लेकिन वैसे भी जॉब की बुरी हालत है। प्लस अगर आप यूके में जाओगे तो आपको एक एडवांटेज होता है कि वहाँ पे सेकंड आप इंग्लिश बोलना सीखोगे बो, बोलना जानते हो तो फिर भी शायद जॉब मिल जाए वहाँ पे, बट ज़्यादातर वहाँ पे जॉब्स की बहुत मुश्किल पड़ी हुई है। और अगर आप ये डिग्री करते हो फिर आपको जॉब नहीं मिलता है तो आपका पैसा जो है वो काफ़ी लग जाएगा। तो इसलिए मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा, डिपेंड करता है, अगर आपके पास आठ करोड़, दस करोड़, सात करोड़, मतलब एक नंबर नहीं है, एक ब्रॉड अप्रॉक्सीमेशन बोल रहे हैं, अगर काफ़ी पैसा है आपके पास तो आप ये एक्सपीरियंस लेने ज़रूर जाएं। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप वापस उस डिग्री को करने के बाद क्लाइमेट चेंज, सस्टेनेबिलिटी और ये सब के ऊपर डिग्री लेने के बाद आपको जॉब मिल जाएगा, तो वहाँ पे ऐसे जनरल जॉब की मुश्किल है, तो क्लाइमेट वाइमेट वाले जॉब में तो और तकलीफ़ है वहाँ पे। एक चीज़ याद रखो, जब बहुत ठंड में आप फंस गए हो कहीं पे, कश्मीर में आप बहुत ठंड फंस गए हो और एकदम रात को सिकुड़ रहे हो आप, एकदम कुल्फ़ी जम रही है आपकी, तो आप क्या सोचोगे कि मैं पेड़ काटूँ कि नहीं काटूँ? आप बोले यार छोड़, पेड़ को काटो, उसको आग लगाओ, लकड़ी को कटवाओ और आग लगाओ, कम से कम रात तो निकाले आराम से। तो जब सिचुएशन ख़राब होता है तो क्लाइमेट चेंज और ये सब की कहानियाँ थोड़ी ठंडी हो जाती है, लेकिन ऐसा हर वक्त नहीं रहेगा। Things will change, maybe by the time you graduate things will change. But important बात है, सारा पैसा लगाकर अगर आप चले जा रहे हो वहाँ पे तो वो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। आप कोई फाइनेंस का डिग्री पकड़ो, आपको एक और पावरफुल डिग्री पकड़ो जो आपको और काम पे आए। बट ये डिग्री को अगर आप करके वापस आओगे तो मुझे लगता है जॉब मिलने में मुश्किल होगा। एक दो चीज़ और <clears throat> जो वहाँ से इंफॉर्मेशन, because मैंने अपनी डॉटर को भेजा था, उसका इन्फॉर्मेशन उन, उसने बोला था कि अभी ईयू में इसको लेकर कोई जॉब ज़्यादा नहीं है। No one cares about sustainability after EU and after U, EU and US। मतलब आ, ये इसका जॉब अगर आपको मिलेगा सस्टेनेबिलिटी का, क्लाइमेट का, तो सिर्फ यूरोपियन यूनियन और यूएस में ही मिलेगा। इंडिया में ये सब चीज़ का कोई फ़क, कोई मतलब ही नहीं आता क्लाइमेट का। यहाँ पे तो आदमी को जब खाना बनाना होता है तो जाता है, लकड़ी काट के लाता है, खाना बना लेता है। तो ये सब चीज़ों का प्रॉब्लम है। I hope आपका आंसर मिल गया होगा आपको। तो ब्रॉडली आंसर अगर आप मुझसे एक लाइन में पूछोगे तो मैं आपको ये बोलूँगा कि दो बार सोच के जाना। अगर पैसे हैं आपके पास, if you can spend this money for the experience, तो आप जाएं। और अगर बहुत स्ट्रगल करके जाओगे, ऐसा करके जाओगे कि शेयर बेच के जा रहे हो तो बाय the time आप वापस आओ तो क्या पता शेयर ही बढ़ जाए आपके, तो वो भी एक प्रॉब्लम हो जाएगी। तो वो हिसाब से आप देख लें। बट हाँ, अगर आपके पेरेंट्स बहुत पैसे वाले होते और आपके पास बहुत पैसा होता तो मैं बोलता ज़रूर जाओ, एक्सपीरियंस लेकर आओ, it's worth it, it doesn't matter. Because experience जो है वो पैसा से आप इक्वेट नहीं कर पाओगे। जब वहाँ जाओगे, बैठोगे वहाँ के लोगों के साथ, जब वो बातें होगी, जब आपके बगल में कोई कोरियन होगा, सामने कोई चाइनीज़ होगा, पीछे कोई जापानीज़ होगा, और आपके लेफ्ट साइड में कोई आदमी अमेरिका से बैठेगा, थोड़े दूर में बैठा रहेगा वो बोलिविया या पेरू से आया हुआ रहेगा, तो वो जो कॉस्मोपॉलिटन कल्चर है, जो अक्रॉस the world, जो जिसको हम बोलते हैं ग्लोबल मेल्टिंग पॉइंट होता है, लंदन हुआ, न्यूयॉर्क हुआ, ये सब यूरोपियन बड़े कंट्रीज़ जो हैं, यूके यूएस वाले, यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस डिफरेंट मिलता है, अलग अलग देशों की अलग अलग चीज़ें मिलती है, तो वो हिसाब से आपको समझना चाहिए। एनीवे नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। सर I recently start, वैसे by the way I don't know मुझे इतना ब्लंटली बोलना था कि नहीं, बट मुझे लगा कि जो मुझे समझ में आता है वही मैं आपको बताऊं और इसीलिए मैंने आपको बताया। जॉब की तकलीफ़ होगी ये जॉब ये करके, हाँ, बट ये है कि आप अगर ये करके आ जाओगे, ये डिग्री लेकर आओगे तो यहाँ पे ज़रूर लोगों को लगेगा बाहर से पढ़ के आया, उससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा जितना मुझे समझ आया। एनीवे नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, but don't go by what I am saying, ये जस्ट एक व्यू है, आप अपना डिसीजन खुद लें और जो भी लें प्लीज़ हमें इन्फॉर्म करें आप क्या कर रहे हो, और फिर बाद में भी बताना एक साल बाद कि सर मैं ये कर लिया, ये मैं इधर पहुंचा, मुझे जॉब मिला या नहीं मिला, तो वो भी अच्छा लगेगा हमें सुनकर। एनीवे नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। गुलमोहर सिंह बोल रहे हैं सर मैं रिसेंट फॉलो किया हूँ आपको, आपका वीडियोस रेगुलरली देख रहा हूँ, मुझे ज़्यादा नॉलेज मिला है शेयर बाज़ार का, Konsa sector India को lead karega कमिंग ईयर्स में? Thanks for sharing. अगर आपको नो ब्रेनर टाइप चाहिए कुछ कि यार कुछ भी हो जाए अपने को तो बस पैसा लगाना है और चुप से बैठना है, तो मैं बोलूँगा कि बैंकिंग फाइनेंशियल सर्विसेज बेटर होगा। अगर आप five year, ten year, fifteen year view से देख रहे हैं तो banking financial services will do very well. But अगर आप इमीडिएट देख रहे हैं कुछ कि भाई शॉर्ट रन में क्या हो जाए, तब तो वो आपको पता ही है, वो पीएसयू, डिफेंस, ये सब एनर्जी, ये सब चल रहा है, लेकिन ये सब की कब हवा निकल जाएगी, कब टाइट हो जाएगी, किसी को नहीं पता। बट अगर आपको टेन ईयर व्यू है, आपको फिफ्टीन ईयर व्यू है, तो बैंकिंग फाइनेंशियल सर्विसेज एक नो ब्रेनर टाइप होता है, वहाँ पे आप पैसा लगा सकते हैं, टेक्नोलॉजी में आप लगा सकते हैं, ग्लोबल टेक्नोलॉजी में। और तीसरा अगर आपको लगाना है तो आप कंज्यूमर स्टॉक्स देख सकते हैं, तो ये तीन अच्छे रहेंगे। सर PSU Bank में आठ लाख इन्वेस्टेड है, करंटली फोर्टीन परसेंट प्रॉफिट में है, होल्ड करना रहेगा कि एग्जिट करना रहेगा? वैल्यूबल सजेशन दें। ये अविनाश का क्वेश्चन है। PSU Bank में ये बोल रहे हैं कि तीन परसेंट, चौदह परसेंट प्लस है, तो एक चीज़ आप समझ के रखो, पीएसयू बैंक्स जो हैं ये बहुत सेंसिटिव हैं। अगर थोड़ा सा भी मार्केट ऊपर नीचे होता है, because retailer बहुत ज़ोर से घुसे हुए हैं इसमें, तो सेंसिटिविटी होती है। मुझे लगता है PSU Bank का जो रिलेटिव अंडर वैल्यूएशन था वो काफ़ी हद तक कंप्लीट हो गया। आप एसबीआई को देखेंगे तो एसबीआई का वैल्यूएशन लेवल कुछ और है और बाकी स्टॉक्स का वैल्यूएशन लेवल पे काफ़ी कुछ हद तक ये मैचअप हो गया है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि आप ये सब स्टॉक्स में कॉशियस रहें, वो ठीक। अगर पुराना आपका चल रहा है तो चला लो, बट मेरे से पूछोगे तो I am not too comfortable buying these kind of PSU stocks at these prices, because ये वैल्यूएशन पे मुझे लगता है काफ़ी कुछ इसका इन द प्राइस है। सर BM Meet के लिए कहाँ से आ सकते हैं, मुंबई या कोलकाता? अभी तो मैं मुंबई हूँ, बट कोलकाता आने का प्लान है, वोट देना है, आ, तो ऑब्वियसली वोट देने के लिए कोलकाता ही आना पड़ेगा, तो इसीलिए कोलकाता की बात हो रही है। Sir please explain how to calculate sector growth.
Sector growth बहुत सिंपल है। अगर आप बैंकिंग की बात कर रहे हैं तो बैंकिंग नॉर्मली जीडीपी के थ्री टाइम्स होता है, तो इसीलिए Sector Growth अगर आप बैंकिंग का देखेंगे तो थ्री टाइम्स जीडीपी के हिसाब से हम बैंकिंग देख सकते हैं। सीमेंट देखते हैं तो वन एंड हाफ टाइम्स जीडीपी होता है सीमेंट। तो जीडीपी अगर हम आठ परसेंट तो नहीं, अगर मैं छः परसेंट जी डी पी समझूँ तो one and half times six मतलब नाइन परसेंट एट परसेंट का वॉल्यूम ग्रोथ सीमेंट में होना चाहिए। प्लस आप इन्फ्लेशन ऐड कर सकते हो उसमें। बैंकिंग में इन्फ्लेशन ऐड नहीं करना होगा बिकॉज रुपया बाय इटसेल्फ इन्फ्लेटेड रहता है, तो उधर का उधर हो गया। बट तो बहुत ब्रॉड यार्ड स्टिक्स हैं और कई बार क्या होता है कोई नया सेक्टर होता है तो उसका तीस चालीस परसेंट ग्रोथ होता है जब कोई बहुत ही न्यू सेक्टर होता है। तो अलग अलग सेक्टर्स का अलग अलग डेटा होता है करने का। सर ट्रांसफार्मर टाइप बिजनेस में Hype बन रहा है कुछ तो बोले सर। हाँ Hype तो बन रहा है, अब कितने दिन बनेगा कितने दिन चलेगा ये तो देखना पड़ेगा। Sir I have sold twenty percent of my portfolio keeping as cash, please tell me if I am doing it right. Gaurav, Gaurav कोई राइट कोई रॉन्ग नहीं है, हम सौ परसेंट इन्वेस्टेड हैं। मैं राइट कर रहा हूँ कि नहीं ये आप मुझे बताओ, ये योर वर्ड अगेंस्ट माइंड वाली बात है। आपको लगता है कि आप जो कर रहे हैं वो सही है कि गलत है, कोई नहीं बता पाएगा। मैं जो कर रहा हूँ सही है कि गलत है कोई बता नहीं पाएगा, बिकॉज हर एक आदमी एक व्यू ले रहा है depending on which way the election results will come through. आज पहला राउंड था वोटिंग का, तो मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि थोड़ा सा लाइट होके जाना अच्छा रहता है, लेवरेज नहीं होना चाहिए। उठा पटक बाज़ार में बहुत तेज़ हो सकती है और बाज़ार में उठा पटक तेज़ होगी तो ऐसा ना हो कि आपकी किस्मत, आपकी तकदीर जो है आपके ब्रोकर के हाथ में चली जाए। लोन मत लो, अपना पैसा लगा के रखो, तब तक ठीक है। Smallcase में मैं देखता हूँ आज के दिन भी दिन तक देख रहे थे काफ़ी सब्सक्रिप्शन आए, तो वो अच्छा है। जिस दिन बाज़ार घटता है उस दिन लोग डालते हैं, जिस दिन रिकवरी मोड में आता है उस दिन लोग नहीं डालते। तो आज भी फर्स्ट हाफ में हमारे Smallcase में सब्सक्रिप्शन आए, सेकेंड हाफ में थोड़ा थोड़ा कम हो गए। ऐसे ही होना चाहिए। अगर आपका पैसा जो है नीचे के भाव में लगता है तो हम लोग हर अप्स एंड डाउन्स को झेल सकते हो, लेकिन अगर आप ऊपर के भाव में फंस जाओगे तो फिर मुश्किल होती है जब बाज़ार उल्टा जाता है। तो सर कॉल और पुट शॉर्ट करने से पैसा कैसे बनता है सर, थोड़ा बता दो, कुछ डीप बताओ, बाकी यूट्यूबर को ना पता हो। शॉर्ट्स इनका नाम है। क्या करोगे ये सब करके, इससे करके पाँच करोड़ नहीं कमा पाओगे। अगर आपकी उम्मीद है, अगर आपकी ऑब्जेक्टिव है ज़िंदगी में कि मैं पाँच करोड़ रुपए कमाऊँ, मैं दस करोड़ कमाऊँ, मैं तीन करोड़ कमाऊँ, तो ये Call Put करके नहीं होगा। आपको Investing करनी होगी, आपको शेयर्स उठाने होंगे, डीमैट में रखने होंगे, एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल वेट करना होगा। स्टॉक चालीस परसेंट नीचे जाएगा, उसको झेलना होगा, दुख लेना होगा, दर्द लेना होगा, घर में एकदम मायूस होकर बैठना होगा, चूहा बन के बैठ जाना होगा जब आपके स्टॉक्स नीचे होंगे तो, क्योंकि घर में जब पूछा जाएगा कितना घाटा किया आज, तो टॉपिक चेंज कर दो, ख़त्म बात। एक जन को मैंने बोला था तो उसने बड़े प्यार से इस आइडिया को घर पे लगाया, because उनके घर में जब भी बात होती है कि नया घर कब खरीदेंगे तो मुझे बोलते थे कि BM Meets में आए थे, वो बोल रहे थे कि सर जब भी घर में डिस्कशन होता है मेरे को आपकी बात याद आ जाती है, टॉपिक चेंज करो, टॉपिक चेंज करो। तो बहुत सिंपल है, मार्केट अप्स एंड डाउन से जाएगा, लेकिन Call Put कर कर आप दो पाँच हज़ार ही कमा पाओगे, दस हज़ार कमा पाओगे, कभी आएगा कभी जाएगा, ले दे के तीन साल चार साल का बुल मार्केट हाथ से निकल जाएगा, आपके हाथ में कुछ नहीं आएगा। एनीवे नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। सर प्रणाम, why even very low negative ROE वाला स्टॉक्स pagalo ki tarah daud raha hai? आ, सर आप आ, अब तो मेरे क्वेश्चन ले लेते हैं, मैं बहुत क्वेश्चंस डाला। सुखदेव वेस्ट बंगाल, आ, सुखदेव प्रामाणिक वेस्ट बंगाल से बोल रहे हैं कि लो ROE का स्टॉक्स क्यों pagalo ki tarah daud रहा है। देखिए यही इंटेलिजेंस लेवल होता है, धीरे धीरे आप लोग खुद समझ पा रहे हैं कि लो ROE के स्टॉक्स जो हैं वो ज़्यादा नहीं चलने चाहिए, अगर वो ज़्यादा दौड़ेंगे तो वही गिरेंगे। And this is a great start. इन्होंने कोई बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिसर्च नहीं किया है, सिर्फ निकाला और देखा कि लो ROE के स्टॉक्स क्यों pagalo ki tarah daud रहे हैं। बस इतना सा भी अगर आप खुद सुनना स्टार्ट करेंगे हमारे वीडियोस को और उसको इम्प्लीमेंट करेंगे तो I think it's going to be a great step. और ऐसे ही करना चाहिए, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं लाइफ करना है, दो चार पांच डेटा पॉइंट्स लेना है और उसके हिसाब से अपने स्टॉक्स को रिसर्च करें, देखें कि किसमें ROE ज़्यादा है, किसमें ग्रोथ ज़्यादा है, किसका ग्रॉस मार्जिन कहाँ है, कौन डेट इक्विटी ज़्यादा है, किसमें शेयर होल्डर ज़्यादा है, कौन सा पॉपुलर ज़्यादा है, कौन सा गवर्नमेंट पॉलिसी पर डिपेंडेंट है। ऐसे करके आप कुछ भी निकाल सकते हैं। Anyway next question. Sir 85% मेरा Portfolio आठ फिगर्स में लार्ज, अभी फिगर्स से लोग बात करते हैं, आठ फिगर दस फिगर, अच्छा आठ फिगर बोलता तो मैं भी सोचता हूँ अच्छा कितना, अच्छा आठ फिगर मतलब करोड़पति हैं ये भैया, ये भैया इनका नाम लेना पड़ेगा करोड़पति। अच्छा देवेश माहेश्वरी, माहेश्वरी तो खैर आपको पता ही है, पैसा तो होता ही है माहेश्वरियों के पास, एक दो करोड़ रुपया तो ऐसे ही मिल जाता है माहेश्वरियों के पास। अपनी बात है, देवेश जी की बात कर। अभी इनका अब क्या है ना, जब पैसे वाला आदमी आ जाता है तो पहले तो देवेश माहेश्वरी, अब जब पता चला इनके पास करोड़ रुपए तो देवेश जी घर के बात हो गई। तो देवेश जी बोल रहे हैं कि 85% Portfolio इनका आठ फिगर में है। अच्छा एक्चुअली आठ फिगर आदमी क्लियरली बताता भी नहीं है what is आठ फिगर। आठ figure can also mean one crore, it can also mean 99 crore 99 lakh nine hundred and ninety nine thousand and nine ninety nine, जो भी आप जोड़ते जाइए वहाँ पे आगे, बट 99 करोड़ 99 लाख 99,999 भी एट डिजिट है, वन करोड़ भी एट डिजिट है। डिपेंड करता है आप कैसा सोचते हो। मैं सोचता हूँ इनके पास 99 करोड़ 99, आ, मैं खुद कंफ्यूज हो गया, 99 लाख 999 टाटा टाटा है। देखो जब कंफ्यूज हो जाओ तो ऐसे करके बात को ख़त्म कर दो। तो because normally क्या होता है, एट फिगर वाला जो कोई भी Portfolio आता है तो देख कर लगता है कि हाँ यार कुछ वजन है इसमें। एनीवे तो ये बोल रहे हैं कि मैं इनका प्रॉब्लम है कि मैं मिड एंड स्मॉल कैप में नहीं शिफ्ट करना चाहता हूँ। C H R on this portfolio for ten years is approximately eighteen percent, what should I do? आप मत शिफ्ट करो। आप, आपके पास बड़ा Portfolio है, आप बड़े Portfolio से पैसा बनाए हो, और अगर आप छोटे स्मॉल कैप मिड कैप में आओगे और अगर वो गिर गया, क्योंकि नीचे में आप पार्टिसिपेट नहीं किए रैली में, अब आप उसमें सडनली आओगे, आपका माइंड ट्यून्ड इन नहीं है वो अप्स एंड डाउन्स लेने को, तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप उसको शिफ्ट करो। और ये मजाक की बात थी, आपके पास वन करोड़ है या 99 करोड़ या 99 लाख जो भी फिगर है, बट इंपॉर्टेंट बात यह है आपका फिगर I assume बड़ा है पैसा का, तो उसको आप जैसे आप कमा रहे हो पैसा वैसे ही रखो, not because कि आप कम कमाओगे आप ज़्यादा कमाओगे, बट मोर because कि अभी आप अगर शिफ्ट करोगे तो फिर मुश्किल हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। सर क्रूड ऑयल में कैसे ट्रेड करूं? क्यों करना है क्रूड ऑयल में ट्रेड यार, छोड़ दो ये सब क्रूड फ्रूड में ट्रेड करना। आप ये सब चीज़ में ज़्यादा ट्रेड करोगे आपके पैसे लगेंगे और कंफ्यूज्ड आप और हो गए। ये सब काम मत करो, जैसे गाड़ी चल रही है वैसे चलने दो। Don't try and push yourself too much into doing these things. Sir मैं जर्मनी से बोल रहा हूँ, तुषार बोल रहे हैं। I am your Smallcase subscriber. मेरे पास क्वेश्चन है रिगार्डिंग मैक्सिमम अमाउंट में Smallcase में कितना लगाऊं। मैं 90 लाख लगा सकता हूं स्मॉल के Smallcase में, और मैं मंथली सिप कर रहा हूं 2 लाख रुपया का। Should I invest more in small caps और should I start investing in B M Vision? I have a risk appetite and want to invest for the next 15 years. मेरे को लगता है आप दोनों में स्प्लिट कर दें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक में ही आप इतना डाल देंगे तो फिर वो स्मॉल कैप Smallcase जो है वो स्मॉल कैप स्टॉक्स का है, विजन में थोड़े से मिड कैप्स है और थोड़े लार्ज कैप है, तो मिक्स एंड मैच रहेगा। बट आप बहुत हैवी अमाउंट लगाए जा रहे हो, ठीक है, अगर आप होल्ड करके रखते हो तो ऑब्वियसली ठीक है, बट एक चीज़ आप समझ के रखना कि ये सब स्टॉक्स जो है over a longer period of time रखोगे तो पैसा बनेगा। बट हाँ, for the incremental money that you are pouring in, आप बी एम विजन में आप लगा दोगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा, because उस पर आपको थोड़ा सा डाइवर्सिफाइड भी Portfolio हो जाएगा। नहीं तो स्मॉल कैप स्टॉक्स जो हैं वो वॉलेटाइल भी ज़्यादा होते हैं, मार्केट ऊपर नीचे होगा तो आपको स्टॉक ऊपर नीचे होगा। सब प्रॉफिट पे नागराज नहीं बन पा रहे हैं, काइंडली सजेस्ट। अब ये तो बात सही है, प्रॉफिट पे नागराज बनना बड़ा मुश्किल है, और मेन है आपको लॉन्ग टर्म व्यू लेना होगा। आपको ये समझना होगा कि अगर आप ये स्टॉक ले लें और 10 साल रखें, 5 साल रखें तो कहाँ तक पहुँचेंगे, और इसीलिए आपको लॉन्ग टर्म व्यू अगर रहेगा आपके हाथ में तो आपको प्रॉफिट पे बैठना आसान होगा। अगर आपका लॉन्ग टर्म व्यू नहीं है, आप शॉर्ट टर्म व्यू रहेगा तो ये छटपट छटपट करके हाथ से शेयर निकल जाएगा। सर हमें लॉन्ग टर्म Investing छोड़कर हमें शॉर्ट सेलिंग स्टार्ट कर देनी चाहिए क्या? राम जी बोल रहे हैं। राम जी ये राम जी आदमी का नाम है और कोई नहीं है। बट हाँ, ये है कि long term, short term, short selling लगता अच्छा है, शॉर्ट सेलिंग कर दें, ऊपर बेच देंगे, नीचे ले लेंगे, गड़बड़ हो जाएगा। आप ख़राब न्यूज़ पे शॉर्ट करोगे, वहाँ से मार्केट घूमेगा, फिर वॉलेटाइल बहुत है मार्केट, ये सब मत करो। लॉन्ग टर्म Investing करो, आराम से बैठो, देखा जाएगा, बाज़ार नीचे जाए ऊपर जाए, इतना चिंता मत करो and just be on with it. I think it will be fine. But ये ज़्यादा अगर आप छटपट छटपट करोगे तो गड़बड़ होएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। सर बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे इकोनॉमिक डायनामिक्स वर्ल्ड वाइड के बारे में पता चला, रीइंस्टेट किया मेरा पर्सपेक्टिव राइट डायरेक्शन में। क्वेश्चन क्या है भाई? Also appreciate your efforts, must not forget the silent contribution by our entire family too in making it happen. God bless us all. Anand Kothari. Kothari ji, you are right. सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है कहीं बाहर जाते हैं तो, और ऑड ऑड टाइम जोन्स में जाते हैं तो मुझे Video बनाना पड़ता है और वो it disturbs everyone. Like अभी स्पेन में थे तो आ, मेरी डॉटर को स्कूल कॉलेज जाना होता है, अब वहाँ पे इतना, यहाँ पे तो बॉम्बे हो या कलकत्ता हो, वहाँ पर तो ठीक है चलो घर बड़ा है, यहाँ पे तो कहीं इधर बैठ गए उधर बैठ गए। अगर आप होटल में हैं तो मुश्किल होता है because आप खटपट खटपट आपका शुरू रहता है। आपको अगर यूट्यूब करना है तो आपको लाइट्स जलानी और बिना बोले हुए यूट्यूब कैसे करूँ, इशारों में तो आपको समझा नहीं सकता हूँ, तो वो प्रॉब्लम रहती है। बट ठीक है, everyone gets used to it. So घर में भी everyone got used to it कि यार ये कुछ ना कुछ तो होता ही रहेगा, मार्केट ऑन रहेगा तो कुछ ना कुछ फ़ोन्स आते रहेंगे, चलता रहेगा। So it's not so much of an issue because आपके भी घर में जो लोग होते हैं वो आपके लाइफस्टाइल से और आपके बिहेवियर से यूज टू हो जाते हैं, तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी कुछ नहीं होता, but this is the way it is. Anyway sir please explain the Smallcase fee structure. Link shows Vision 2030 closed for new subscribers but also shows fixed fees model. Vision 2030 new subscribers के लिए बंद है। जो हमारा AUM वाला मॉडल था, जो फिक्स्ड फीस मॉडल है वो ऑन है, उसमें आप जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। आप वो लिंक पे क्लिक करेंगे तो फीस स्ट्रक्चर और सब कुछ वहाँ मिल जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। Sir is it a good time to invest in gold ETF? Gold ETF में बोल रहे हैं गुड टाइम है क्या इन्वेस्ट करने का? ये सुनते ही, गोल्ड सुनते ही ये सो गए भाई। हाँ, तो और wait till election result. Gold और इलेक्शन से क्या लेना देना है? Gold is an internationally driven commodity, उसको ग्लोबल कोई केओस होगा तो उसको फ़र्क पड़ेगा। हमारे इलेक्शन से I don't think gold को कोई भी फ़र्क पड़ेगा। तो I don't think gold को अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आपको इलेक्शन का वेट करना। हाँ, अगर आपको ये पता है कि चाइना बैठ के ताइवान को अटैक करने जा रहा है तो फिर आप गोल्ड का वेट कर सकते हैं कि जिस दिन चाइना अटैक करेगा ताइवान को उस दिन गोल्ड लेंगे। But otherwise I think it's fine. Sir, I'm 85% invested, holding 15% cash. Should I invest 15% cash now or wait till election results? Shivak Gupta बोल रहे हैं। गुप्ता जी, एक बात तो पक्की है, कि अगर इलेक्शन के बाद मार्केट सीधा ऊपर गया तो आप लोग मेरा ढिचकियाँ कर दोगे, मुझे पता है, but at the cost of that मैं बोलूँगा मैं फुल्ली इन्वेस्टेड हूँ, लेकिन आप लोग 10-15% लाइट रहोगे तो अच्छा रहेगा। Because क्या होता है कि इन एंड आउट आप कर पाओगे। अगर जैसा बाज़ार सोच रहा है वैसा रिजल्ट आया तो एक स्पाइक आएगा मार्केट में, ज़ोर का स्पाइक आएगा, चुप से बैठना है, उसके बाद कोई ना कोई ग्लोबल इवेंट एक दो दिन में आ जाएगा, उस समय आपको आपके शेयर मिल जाएंगे उसी दाम पे। तो इतना हड़बड़ ना करें। मैं बोलूँगा आप अगर आप थोड़ा सा कैश रख सकते हैं तो रखें, हाँ, लेकिन पूरा कैश ना रखें, because फिर ऐसा नहीं हो कि ट्रेन ही हाथ से छूट जाए, तो वैसे रखना चाहिए। सर लॉन्ग टर्म का डेफिनेशन बताएं। सम पीपल से लॉन्ग टर्म मतलब थ्री मंथ्स, सम से थ्री इयर्स। तीन महीने में कौन लॉन्ग टर्म बोलता है यार? पेट पैम्परर नाम है इनका। तीन महीने में तो मैंने किसी को नहीं सुना लॉन्ग टर्म बोलते हुए। लॉन्ग टर्म मतलब कि कम से कम आ, मेरे हिसाब से वन ईयर लॉन्ग टर्म तो डेफिनेशन नॉर्मल है। एक साल से ज़्यादा लॉन्ग टर्म रखना चाहिए, तीन साल तो बहुत होता है, बट तीन साल तो बहुत ही लॉन्ग हो गया, मतलब वैसे देखना पड़ेगा। तीन साल में तो यहाँ पे एक बुल मार्केट एक बेयर मार्केट आके चला जाता है। वर्ल्ड इतनी कंप्रेस्ड हो गई और इतने जल्दी जल्दी न्यूज़ फ्लो के ऊपर मार्केट रिएक्ट करती है कि तीन साल में तो ऐसे ही बहुत चेंजेस आते हैं। Sir surprisingly you took up today's question on sudden market fall and also did analysis on Bikaji second time, but my request three times on financial business model analysis of Inox India is still standing in back of the queue. I don't understand why. Rajesh Agarwal, वो सिलेंडर विलेंडर का कोई काम करती है शायद। आइनॉक्स इंडिया अच्छी कंपनी है, महंगी है, पीछे हमने किया भी था उसकी analysis, but good company, you have to keep an eye on it. जिस दिन गिरेगा, डीप कट आएगा, उस दिन लेना है। अभी तो ऑलरेडी ये सब फुल्ली वैल्यूड स्फीयर में है, रिकमेंडेशन कुछ नहीं है, इन्फ्लुएंस कुछ नहीं है, आपको खुद अपने हिसाब से करना है। Sir thank you for your guidance and education. How does put and call affect share daily price? Put and call share को डेली जो उठा पटक होता है ये पुट एंड कॉल कराता है। आप कैसे कराता है? फॉर एग्जाम्पल अगर मार्केट गिर रहा है और पुट राइटर है तो पुट राइटर अपने आप को बचाने के लिए जाके निफ्टी शॉर्ट करता है और निफ्टी बेच देता है। आपके पास सपोज दस हज़ार क्वांटिटी निफ्टी का पुट बेचा हुआ है, तो आप अब उसमें बचोगे कैसे, क्योंकि मार्केट तो गिर रहा है। तो अब आपको तो निफ्टी खरीदना पड़ेगा, क्योंकि जो आपने पुट के इसीलिए लिया था आपने कि हम वो कर पाएंगे। तो वो उसके कारण क्या होता है, जब भी ऑप्शन को स्ट्राइक प्राइस को क्रॉस होता है और जहाँ पे हैवीएस्ट ओपन इंटरेस्ट होता है, आपको दूसरा पोजीशन लेना पड़ता है अपने आप को बचाने के लिए। फॉर एग्जांपल आपने कॉल बेच दिया और मार्केट ऊपर बढ़ गया, ऊपर बढ़ गया तो आपका कॉल बेचा हुआ है, आप फंस गए, आपको शेयर देना है, तो आप क्या करोगे, आप निफ्टी खरीदोगे तो वो ऊपर बढ़े हुए मार्केट को और ऊपर का पुश देता है। और सिमिलरली ये सब चीज़ें होती है, बट आपको हिसाब से ये समझ के चलना होगा कि ये सब चीज़ें ज़्यादा करके कॉम्प्लिकेशन होगा, कोई दिन कमाओगे कोई दिन खो दोगे, बट नेट नेट अगर आप देखोगे तो नेट नेट अगर आप देखोगे तो इससे पैसा बड़ा नहीं बनता है। सर बोरोसिल रिन्यूएबल का पी रेशियो 602 है, इंडस्ट्री का पी 35 है ना, वन ऑफ होगा कुछ, मैंने देखा नहीं। दत्ता जी का क्वेश्चन है, बोरोसिल रिन्यूएबल देख लेते हैं एक सेकंड अगर देखना है, बट इसको हमने देखा है, अच्छी कंपनी है, बट ये सारी कंपनियां अभी mid cap small cap space में आती है। आपको नॉर्मली ये सब company Borosil renewable quarterly sales growth तो आया है, कोई इसमें मेरे को लगता है कोई अपडेटेड नहीं होगा, कंपनी के website पे जाके देखना होगा। ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो इनका टाइम टाइप फिस हो गया लास्ट में, थोड़ा सा आ रहा था, उसके बाद ये नीचे हो गया, पता नहीं क्या हुआ इसको। बट हाँ, ये सब स्टॉक्स अभी अगर आपको दिखता भी है ठीक तो I think you should just wait before you go all into such kind of stocks, because ये मिड कैप स्मॉल कैप का थोड़ा अभी दिनमान इनके थोड़े से ठंडे पड़ रहे हैं। बट हाँ, अगर हाई क्वालिटी कंपनी है तो ये एनवायरनमेंट में वो लेना बनता है। और वो क्वालिटी कैसे पता चलेगा, आपको ओवरऑल कंपनी देखना होगा किस सेक्टर से है और क्या वो गवर्नमेंट डिसीजन गवर्नमेंट पॉलिसी से इन्फ्लुएंस हो सकती है कि नहीं। सर आ, आ, पहले तो बहुत अच्छा इन्होंने तारीफ़ की, उसको मैं स्किप करता हूँ। You are spreading spreading education about the stock market, you often say screen पे दिख रहा है कि काफ़ी सेलिंग आ रही है from operator, can you explain how can we identify the same? Rishil Shah बोल रहे हैं। ऋषिल, बहुत सिंपल है, मतलब ऐसे समझाना मुश्किल होता है। आप सारे दिन अगर थोड़े बहुत तीन चार बार देखते हो मार्केट तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या बोल रहा हूँ मैं। आप देखिए हो क्या रहा है, एक दिन मार्केट ऊपर जाता है फिर सेलिंग आती है। सर्टन स्पेसिफिक स्टॉक्स में से एक साथ बेचेंगे तो लोग ही भाग जाएंगे। वो आपको बिशन बेदी करके एक India के लेफ्ट आर्म स्पिनर थे और वो बहुत अच्छे स्पिनर थे, तो वो क्या करते थे, पहले एक फ्लाइटेड बॉल डालते थे बैट्समैन को, और बहुत साल पहले की बात है, चालीस पैंतालीस पचास साल पहले की बात है। तो फ्लाइटेड बॉल डाला बैट्समैन को, बैट्समैन आगे आता था, छक्का मारता था, और बिशन बेदी खुद ताली मारते थे और बैट्समैन को बोलते थे गुड स्ट्रोक गुड स्ट्रोक, तो बैट्समैन का और हौसला बढ़ता था। नेक्स्ट बॉल में बिशन बेदी जब बॉल डालते थे उसको इनवाइट करते कि तू और मार आकर, वो जब मारता था तो फिर वो कॉट आउट होता है या स्टंप आउट होता था। And there was one more bowler who used to do this, Shane Warne बड़ी तालियां मारता था, जैसे आप वो एक्स्ट्रा कवर मारते थे उसको उठाकर थोड़ा सा मारा, जहाँ भी लॉन्ग ऑफ लॉन्ग ऑन के ऊपर से शेन वॉर्न ताली मारता था। और वो ताली कोई आपकी तारीफ नहीं कर रहा था, वो आपको इनकरेज करता था, और मार बेटा तू और मार, अगले बार नहीं तो उसके अगले बार फंसोगे। तो ये ऑपरेटर भी जो है ये बिशन पाजी की तरह है, ये ये आपको इंटाइज करते हैं। मार्केट ऊपर जाता है, आपको लगता है छूट गया छूट गया छूट गया, पकड़ू पकड़ू पकड़ू, जहाँ पकड़े वहाँ पे नीचे आ जाता है, जहाँ आपको लगता है और नीचे आएगा और नीचे जाएगा, आप जहाँ बेचते हो वहाँ से फिर ऊपर चला जाता है। तो वो कन्फ्यूजन चल रहा है बाज़ार में। सर यूपीएससी रिजल्ट आया, तेरह लाख लोग अपीयर किए, एक हज़ार सेलेक्ट हुआ, less than one percent odd, shouldn't we reform our administrative services to change this? मजाक है यार, तेरह लाख आदमी में हज़ार आदमी सेलेक्ट हो रहे हैं, एक हज़ार तेरह सेलेक्ट हुए हैं, क्या बोलूँ मैं, मतलब आ, हम लोग को इससे इंटरेस्ट ही नहीं है यार, हमारे पब्लिक को, हमारी जनता को, we deserve what we get. इसमें कोई किसी को दुख नहीं होना चाहिए, कोई किसी को कोई तकलीफ़ नहीं होना चाहिए। हम जो वोट करते हैं हमें वो मिलता है, फिर दुख किस बात का, बोलना क्या है, झेलो, करो, मज़े करो, क्या करना है। तेरह लाख आदमी में से हज़ार को यूपीएससी में नौकरी मिलता है, कितने खटते हैं ये, कितने खटते हैं। आप अगर ओल्ड दिल्ली चले जाएंगे तो वहाँ पे पुराने पुराने ये लोग कागज़ ला ला कर लिखने की प्रैक्टिस करते हैं। शाम को एक एक रूम के अंदर आठ आठ आदमी घुसे रहते हैं और इतनी लिखते हैं, इतना लिखते हैं। और ठीक है, अगर आपकी तकदीर चल गई तो यूपीएससी पास करके आप आरबीआई के गवर्नर भी बन जाते हैं, वो दूसरी बात है, लेकिन हर आदमी की ऐसी तकदीर चलती नहीं है। But this is how it is. It's really sad कि तेरह लाख आदमी में से हज़ार आदमी को सेलेक्ट किया जा रहा है, बट ठीक है। एनीवे सर नमस्कार, love the way you speak, you are a great story teller. Question is regarding gold, will gold touch below 66,000 again if the global tension eases and Fed didn't cut interest rates this year? Fed काटेगी इंटरेस्ट रेट, नहीं काटेगी तो एक दो बैंक लुढ़क जाएगी अमेरिका में। अंकुश का क्वेश्चन है, गोल्ड 66 के नीचे आएगा, मुझे पता नहीं यार, मतलब मैं उतना क्लोजली गोल्ड को फॉलो नहीं करता हूँ क्योंकि गोल्ड हमारे पास एज एन एसेट क्लास नहीं है। घर में जो गोल्ड वोल्ड है, जो ज्वेलरी वोलरी में थोड़ा बहुत जो सबके होता है वो तो होता ही है, बट एज एन एसेट हम गोल्ड होल्ड नहीं करते हैं। सर आ, मैं पाँच लाख इन्वेस्ट किया हूँ मार्केट में, चालीस परसेंट एब्सोल्यूट रिटर्न्स अनबुकड है। एक लाख आ, सेक्टर स्टॉक में मैं कहाँ लगाऊं कि इंडियन इलेक्शन का रिजल्ट का वेट करूं? Your view on chemical sector. Chemical तो टाइम टाइप हिस्सा है, टेड मॉशबी कह रहे हैं, टेड केमिकल तो टाइम टाइप हिस्सा है, केमिकल में पैसा ना लगाओ। मेरे को लगता है बार बार मैं आपको अगर कोई एडवाइस करता हूं तो ये समझो मैं अपना पोजीशन बता रहा हूं, मैं हंड्रेड परसेंट इन्वेस्टेड हूँ, हंड्रेड परसेंट इन्वेस्टेड रहूँगा, लेकिन आप थोड़ा सा लाइट जाओगे आप लोग तो अच्छा रहेगा, because शायद आप लोग सब फर्स्ट टाइम मार्केट को झेल रहे हो। अगर मार्केट उल्टा पुल्टा हुआ तो उसको संभालने में थोड़ी मुश्किल हो जाएगी, तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा थोड़ा सा लाइट जाओ। But chemical sector is dependent on Europe की रिकवरी, तो उस पर आप क्या बोल दोगे। तो यहीं तक रखते हैं, कल सुबह फिर मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए thank you.